Good morning everyone, welcome back to another video. So guys, आपको ये बैकग्राउंड देख के समझ ही आया होगा कि मैं मेरे घर पे नहीं हूँ, मैं कहीं और हूँ। तो वही मैं आज एक्सप्लेन करने वाला हूँ आप सबको, इस चीज़ से वाकिफ़ करना चाहता हूँ कि क्या चल रहा है मेरी ज़िंदगी में और मैं व्लॉग्स क्यों इतने लेट डाल रहा हूँ। तो बात है ऐसी, मैं हूँ Jalgaon में और ये है मेरी रूम जहाँ पे मैं स्टे करता हूँ। ये मेरा बेड है, ये मेरे रूममेट यहाँ पे ये दो, तो कुछ ऐसा सीन है यहाँ का। और मैं Jalgaon इसलिए हूँ क्योंकि मेरा जो डी Pharmacy का है इधर कॉलेज है और मैंने उधर एडमिशन लिया, तो मैं तब Jalgaon में हूँ, मेरे कॉलेज कर रहा हूँ। ओके हाँ, एंड मेन चीज़ यहाँ पे आया हूँ तो व्लॉग्स थोड़े लेट ही आएंगे या फिर व्लॉग्स ज़्यादा कुछ आएंगे नहीं, मतलब कम रहेंगे। हफ्ते में एक ही व्लॉग आएगा और वो इसलिए आएगा क्योंकि सैटरडे संडे मेरे कॉलेज को ऑफ रहता है और उस दिन मैं कुछ ना कुछ तो शूट करता ही रहता हूँ, मतलब शूट करता ही रहता हूँ। तो उस दिन मैं अच्छे प्रॉपर तरीके से व्लॉग शूट करके आप लोगों को दिखाऊंगा। तो बस यही आपको एक अपडेट देना था। बाकी एक स्टोरी है, जो स्टोरी आपको जाननी है तो आप आगे वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हो। तो गाइस स्टोरी ऐसी है कि 8 तारीख को, मतलब एट ऑफ जनवरी को मेरे पापा का मुझे कॉल आता है कि बेटा तेरा कॉलेज का एडमिशन हो गया है, तू टेंशन मत ले। तो मैंने भी टेंशन नहीं लिया और मैंने सीधा हाँ कह दिया कि बोलो कहाँ पे है। तो मेरे पापा बोले कि Jalgaon में तेरा एडमिशन हुआ है और मैं काफ़ी खुश दिख रहा हूँ इस फ्रेम में आपको। तो तुरंत ही मैंने पैकिंग करनी शुरू कर दी दोस्तों। और पैकिंग शुरू करने के बाद मैं सब कुछ हमारी पैकिंग वैकिंग रेडी करके बैठा ही था और बैठा और मैं सो गया। कल सुबह 5 बजे जो मुझे जाना था नाइन्थ ऑफ जनवरी को, तो 5 बजे सुबह मैं निकल गया Jalgaon के लिए। और मेरे दोस्त ने भी मुझे बस स्टैंड पे ड्रॉप कर दिया, thumbs up to you bro. And मैं निकल गया Jalgaon के लिए। जाते जाते सोचा कि हमारे यहाँ के पाटिल के पोहे खा के जाए, औरंगाबाद में बहुत ही फेमस है, मतलब अच्छे है, मिस कर रहा मैं उसको। एंड सुपर संभाजी नगर को भी हमने बाय बाय कह दिया और निकल पड़े बस स्टैंड की ओर। तो बस स्टैंड में जाते जाते रास्ते में आता है हमारा दिल्ली गेट, तो दिल्ली गेट को भी हम मिल के गए औरंगाबाद से। एंड बस स्टैंड में भी पहुंच गए हम और बस में बैठ गए। और ये रखी मैंने बैग अच्छी तरीके से और हमारी जर्नी होती है यहाँ से शुरू। एंड जर्नी शुरू होते ही देखो दोस्तों हमें कितना ही प्यारा व्यू दिख रहा है घाट का, कितना मतलब बड़ा और बहुत ही अमेजिंग, कोहरा ही कोहरा था, बहुत ही प्यारा लग रहा था वो।
तो चालीसगांव पहुंचने के बाद मैं मेरे पापा के साथ निकल पड़ा Jalgaon के लिए एडमिशन की प्रोसेस के लिए। और रास्ते में काफ़ी बढ़िया रास्ता मिला हमको। मेरे पापा के साथ भी वो जर्नी बहुत ही अमेजिंग रही। और उसी के साथ हम पहुंच चुके थे Jalgaon. एंड अब आप देखोगे मुझे, मैं जो है मेरे सामान के साथ मेरे कॉलेज के बाहर ही बैठा था, क्योंकि यहाँ ये देख सकते हो मेरा कॉलेज। ओके, सो मैं कॉलेज के बाहर क्यों बैठा था, क्योंकि मेरे पापा और उनके दोस्त जो है हमारे लिए रूम देखने के लिए गए थे और मैं सामान के पास, सामान की रक्षा में बैठा था। तो रूम देखने के लिए वो गए थे, तो तब तक मैंने कुछ आपसे बातें करी। वो बातें थी कि मैं काफ़ी खुश हूँ और मैं थोड़ा सा दुखी भी हूँ। वो दुखी इसलिए क्योंकि मेरा बर्थडे था और मैं ठीक से सेलिब्रेट नहीं कर पाया, बट दैट्स ओके। और खुश इसलिए था कि मेरा अब अच्छे सा करियर बनेगा और मेरा कॉलेज में एडमिशन लग गया और एडमिशन हो गया, वही काफ़ी खुशी की बात थी मेरे लिए। तो मैं अब रेडी हूँ। अब ये स्टोरी आपको बताने की थी क्योंकि ये प्रॉपर शूट भी नहीं हो पाया है और प्रॉपर कुछ हो नहीं पाया, लेकिन आपको कैसी बताए बताओ। हाँ तो दोस्तों कुछ ऐसी थी ये स्टोरी। तो बस आपको यही एक अपडेट देना चाहता था मैं। और गाइज अब टेंशन की कोई बात नहीं है। मैं इस माहौल में अकेले, जब अकेले रहना पड़ता है तो एक दो दिन तो वो माहौल डाइजेस्ट करने में ही जाते हैं। तो बस ये माहौल डाइजेस्ट होने के बाद मैं जब रूटीन में आऊँगा तब आपको व्लॉग्स भी दिखेंगे। हफ्ते में एक तो दिखेगा ही दिखेगा। क्यों? क्योंकि मेरे कॉलेज को सैटरडे और संडे को रहती है छुट्टी, तो मैं कुछ ना कुछ शूट कर सकता हूँ। तो बस आपको स्टोरी बताने की थी, इसलिए मैंने कैमरा उठाया, एडिटिंग के लिए बैठा। तो गाइस इस वीडियो को लाइक करके जाना और प्रे करना मेरी Pharmacy जल्दी से क्लियर हो और मैं आपको रेगुलर यूट्यूब वीडियोस दिखाता रहूँ फुल मस्ती के साथ। तो दोस्तों चलो मिलता हूँ अब किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।